चक्मा और हाजुंग संगटनों ने अरुनाचल प्रदेश सरकार द्वारा समुदायों को जारी अवासिय फ्रमार पत्र यानि आर पीसी को रद करने की निंदा की है आपको बता दें कि चांगलांग के उपायुक्त ने 14 नॉवंबर को एक आदेश में इस्थानी अधिकारियों को आर पीसी को रद करने और इसके बजाए चक्मा और हाजुंग की अस्थाई निप्तान प्रमार पत्र यानि टी एसी जारी करने का निर्देश दिया था उदर चक्मा हाजुंग संगटनों ने इस कदम को अवैद बताया है और यहां तक कि इसे नसली अधार पर भेद भावपून कदम भी पताया है संगटनों ने कहा है कि राजे में 60 से अधिक वर्षों तक रहने के बाद भी उन्हें टी एसीद दिया जा रहा है नकि निवास प्रमार पत्र जो समाने नियम है यहां आपको बता दें कि राजे सरकार ने जुलाई में ओल अरुनाचल प्रदेश स्टुडेंस यूनियन की एक टीम ने दियून में अधिकारिक रिकॉर्ड का निरिक्षन किया था जिसमें चक्मा हाजूं की एक बड़ी आबादी पाई गई थी इसके बाद ही दोनों समुदायों को अरुप लगा दी गई थी इसके बाद राष्ट्य सुरक्षा धिनियम के तहत अधिकारियों और स्थानिय विधायकों की खिलाब कारवाई की मांग खरते हुए अरुप को रद किया गया वही चक्मा हाजूंग संगत्नों ने इस तरह के निरिक्षन को गयर कानूनी कराव दिया है In the wake of this arbitrary cancellation of residential proof certificates issued to the Chakma and Hajiong communities of Arunachal Pradesh We are very distressed and extremely saddened by the illegal decision taken by the government of Arunachal Pradesh This is an entirely illegal and vindictive move against the Chakmas and Hajiongs This has forced us to question who runs this government Is it Apsu or the Chief Minister himself? How can Arunachal Pradesh government cancel our residential proof certificates for a mere complaint filed by Apsu? This is a sheer discrimination and violation of our fundamental rights and denial of basic human rights to Chakmas and Hajiongs This order has jeopardized our future, the future of our youths the carriers of hundreds of Chakma and Hajiong youths who are serving this nation And here the future of Chakmas and Hajiong Could you, if you know what? Call the Chakmas Math Then the binding of Jesus